नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो उन किसानों के लिए important होने वाला है जो सरसों का खेती करते हैं सरसों का खेती करते हैं और वो माहू कीट जिसको की हम लाही के नाम से भी जानते हैं वो उनसे काफी ज़्यादा परेसान है तो उसके लिए वो कौन सा दवाई इस्तेमाल करेंगे तो डाई, मिथोएट, 30EC, और मिथाईल, और डेमेटोन ये दो दवा होता है इसका क्या कैसे, कितना मात्रा में इस्तेमाल करना है सभी जानकारी आपको लोग को वीडियो में बताने वाला हूँ पहले उसका सिम्टम के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि उसका सिम्टम क्या होता है उससे क्या नुकसान होता है उसके बारे में दवा का टोटल कितना एमांट में आपको प्रियोग करना चाहिए कितना एमेल, कितना लिटर पानी में मिला के देना चाहिए यह सारी जानकारी आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को शुरू से लेके लाश तक देखिए बस वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि यह माहू यह जो कीट होता है यह नुकसान किस प्रकार से करता है तो इस कीट के समय पतियों पर मधुस्राव भी करते हैं इस मधुस्राव पर काले कवक का प्रकोप हो जाता है तथा प्रकास संसलेशन की क्रिया जो है पाधित होती है इस कीट का प्रकोप दिसमबर जन्वरी से लेके आपको मार्च तक बना राता है इसके रोक थाम के लिए आप क्या करेंगे तो इसके रोक थाम के लिए जो कितना सी है वो है आपको डाइ मेथोएट 30 EC और मिथाइल ओ डेमेटोन 25 EC इसका आप इस्तेमाल करेंगे एक एमेल एक से दो एमेल प्रती लिटर आप वाटर में मिला के डाइ मिथोएट 30 EC इसका आप दो एमेल प्रती लिटर पानी में इस्तेमाल करेंगे और मिथाइल ओ डेमेटोन इसका भी आप दो एमेल प्रती लिटर पानी में इस्तेमाल करेंग उसके बाद आप उसका छिरकाव अपने खेत में कर सकते हैं तो आप लोग को जानकारी अगर अच्छा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने खेत में इस्तेमाल करें आपको जरूर से जरूर फैदा होगा थैंक्यू